हेलो दोस्तों, YaySkool के प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। बैंक शब्द से हर कोई वाकिफ है और कहीं ना कहीं हर कोई इससे जुड़ा हुआ भी है। इटली से आया ये नाम आज पूरी दुनिया में वित्तीय कामों को पूरा करने वाले बैंक के तौर पर अपनी पहचान बना चुका है। बैंकिंग सेक्टर में भारत भी लगातार नए आयाम छू रहा है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारत का पहला बैंक कौन सा था और कब हुई थी इसकी शुरुआत? बैंक का इतिहास क्या है? तो आपको बता दें, देश में बैंकिंग का इतिहास सैकड़ों साल पुराना है। आजादी के बाद से वर्तमान दौर तक भारत के बैंकिंग सेक्टर ने बही खातों से लेकर कंप्यूटरीकरण तक का एक लंबा रास्ता तय किया है। इसमें बैंकों का विस्तार, उसकी कार्यप्रणाली से लेकर आधुनिकीकरण तक का सफर शामिल है। दोस्तों, क्या आपने Bank of Hindustan का नाम सुना है? दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत रोचक होने वाला है। साथ ही ये जानकारी आपको बहुत मदद भी करेगी। अगर आप बैंकिंग परीक्षाओं की प्रिपरेशन कर रहे हैं और उनमें सफल होना चाहते हैं तो आपको बैंक से संबंधित जानकारी होनी जरूरी है। बैंकिंग प्रणाली या बैंकिंग के इतिहास से जुड़े प्रश्न बैंक एग्जाम के सामान्य जागरूकता यानी जनरल अवेयरनेस सेक्शन के अंतर्गत पूछे जाते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले दोस्तों, आपके लिए दो सवाल है। क्या आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है? क्या आपने बेल आइकॉन पर आपने क्लिक किया है? हमें उम्मीद है कि आपका आंसर यस में ही होगा। दोस्तों, आपको बता दें कि भारत में Bank of Hindustan के नाम से पहला बैंक साल 1770 में अलेक्जेंडर एंड कंपनी द्वारा शुरू किया गया था। ये कंपनी कोलकाता की एक अंग्रेजी एजेंसी थी जिसने इसे करीब 50 साल सफलता के साथ संचालित किया। उसके बाद बैंक की वित्तीय स्थिति गड़बड़ाने लगी। इसकी मूल firm Messrs Alexander and company 1832 में भारी वित्तीय संकट में फंस गई और फिर बैंक बंद हो गया। Bank of Hindustan के बंद होने के पहले ही एक और बैंक भी अस्तित्व में आ चुका था। आज़ादी से पहले शुरू हुए इस बैंक ने भारत के बैंकिंग सेक्टर की तस्वीर बदलने का काम किया और आज देश का सबसे बड़ा बैंक है। जी हाँ, ब्रिटिश शासनकाल के दौरान ही कोलकाता में 2 जून 1806 में Bank of Calcutta की स्थापना की गई और तीन साल बाद बैंक को अपना चार्टर प्राप्त हुआ। इसके बाद 2 जनवरी 1809 में इसे Bank of Bengal नाम दे दिया गया। भारत के आधुनिक बैंकिंग की शुरुआत ब्रिटिश राज में हुई। Bank of Bengal बंगाल सरकार द्वारा प्रायोजित ब्रिटिश भारत का पहला संयुक्त स्टॉक बैंक था। 19वीं शताब्दी के आरंभ में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने तीन बैंकों की शुरुआत की। Bank of Bengal 2 जून 1806 में, Bank of Bombay 15 अप्रैल 1840 में और Bank of Madras 1 जुलाई 1843 में। लेकिन 27 जनवरी 1921 को Bank of Bombay और Bank of Madras का Bank of Bengal में विलय कर दिया गया। इन तीन बैंकों के विलय से इंपीरियल Bank of India अस्तित्व में आया। पहले इनमें निजी शेयर होल्डिंग के तहत यूरोपियन की हिस्सेदारी ज्यादा थी, लेकिन सन 1823 में तीनों बैंकों पर सरकार का नियंत्रण हो गया। भारत की आज़ादी के बाद तक Bank of India अस्तित्व में रहा, लेकिन सन 1955 में रिजर्व Bank of India ने इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को पार्लियामेंट्री एक्ट के तहत अधिग्रहित कर लिया। इसके लिए State Bank of India Act 1955 लाया गया था। आखिरकार 30 अप्रैल 1955 को इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नाम बदलकर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कर दिया गया। इसके बाद 1 जुलाई 1955 को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। सन 1955 में सब्सिडियरी एक्ट आने के बाद अक्टूबर में स्टेट बैंक ऑफ हैदराबाद अस्तित्व में आया। इसके बाद State Bank of Bikaner, State Bank of Indore, State Bank of Jaipur, State Bank of Saurashtra, State Bank of Mysore, State Bank of Patiala, State Bank of Travancore और भारतीय महिला बैंक बीएमबी जैसे सहयोगी बैंक बने। लेकिन 1 अप्रैल 2017 को इन सभी सहयोगी बैंकों का स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में विलय कर दिया गया। इसके बाद एसबीआई देश का सबसे बड़ा बैंक बन गया। आजादी के बाद शुरू हुए इस बैंक ने आज भारत के बैंकिंग सेक्टर की तस्वीर बदलकर रख दी है। इसीलिए ये आज देश का सबसे बड़ा बैंक है। दोस्तों, देश के बैंकिंग इतिहास में 19 जुलाई को महत्वपूर्ण माना जाता है। पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को 14 निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया था। इन बैंकों पर अधिकतर बड़े औद्योगिक घरानों का कब्जा था। राष्ट्रीयकरण का दूसरा दौर 1980 में आया, जिसके तहत सात और बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में इंदिरा गांधी ने जिन 14 निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था, उनमें Central Bank of India, Bank of India, Punjab National Bank, Bank of Baroda, Dena Bank, UCO Bank, Canara Bank, United Bank, Syndicate Bank, Union Bank of India, Allahabad Bank, Indian Bank, Indian Overseas Bank और बैंक ऑफ महाराष्ट्र शामिल है। चलिए समझते हैं ये बैंक राष्ट्रीयकरण क्या होता है। जब किसी निजी क्षेत्र के बैंकों का स्वामित्व सरकार द्वारा अधिग्रहण कर लिया जाता है तो वैसे बैंक राष्ट्रीयकृत बैंक कहलाते हैं। राष्ट्रीयकरण का एक अर्थ होता है सरकारीकरण। जब किसी संस्था या व्यापारिक इकाई का स्वामित्व सरकार के अधीन होता है तो उसे राष्ट्रीयकृत संस्था कहा जाता है। सरकार का स्वामित्व तभी माना जाता है जब उसकी पूंजी का न्यूनतम 51% हिस्सा सरकार के पास हो। आजादी के बाद ये स्पष्ट हो गया था कि छोटे व्यापारी, लघु व कुटीर उद्योग तथा कृषि क्षेत्र, जिनकी देश की अर्थव्यवस्था में एक महत्वपूर्ण भूमिका है, उनको आवश्यक ऋण सुविधाएं उपलब्ध कराने में देश के बड़े बैंकों की कोई रुचि नहीं है। अधिकांश बैंक अपने हित साधने में लगे हैं। ग्रामीण व अर्ध शहरी क्षेत्र में बैंक की शाखाओं का अकाल है। उस समय एक जुमला प्रसिद्ध था कि भारतीय बैंकिंग व्यवस्था क्लास बैंकिंग है, यानी आम आदमी बैंक शाखा प्रवेश करने की कल्पना नहीं कर सकता। इसी क्लास बैंकिंग को मास बैंकिंग में बदलने के लिए तात्कालिक प्रधानमंत्री स्व श्रीमती इंदिरा गांधी ने निजी के राष्ट्रीयकरण का साहसिक व ऐतिहासिक कदम उठाया।
बैंकों का राष्ट्रीयकरण पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के कुछ एक साहसिक फैसलों में से एक है। तात्कालिक संदर्भ में उनका यह फैसला एकदम सही था, क्योंकि आज़ादी के दो दशक पश्चात भी कृषि, लघु व मध्यम श्रेणी के उद्योग पर्याप्त वित्तीय सहायता से मोहताज थे, जबकि देश की सकल आय में इनका योगदान दो तिहाई से ज़्यादा था। ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर व गृह उद्योग, दस्तकारी उद्योग भी वित्त के अभाव में दम तोड़ रहे थे। बैंक शाखाओं का विस्तार केवल शहरों व बड़े शहरों तक सीमित था। ग्रामीण क्षेत्र मूलभूत बैंकिंग सुविधाओं से पुनर्तः वंचित था। स्पष्ट है कि बैंकों का राष्ट्रीयकरण एक आर्थिक आवश्यकता थी। अब हम समझते हैं कि रिजर्व बैंक की स्थापना कब और क्यों हुई। सन 1925 में Royal Commission on Indian Currency and Finance का गठन किया गया, जिसे हिल्टन यंग कमीशन के नाम से भी जाना जाता है, जिसने 1926 में एक केंद्रीय बैंक, रिजर्व बैंक की स्थापना करने की सिफारिश की थी, परंतु इस पर कोई कदम नहीं उठाए गए। उन्नीस सौ उनतीस में जब अमेरिका में ग्रेट डिप्रेशन आया और इससे इंडिया में तकरीबन साढ़े चार सौ से अधिक बैंक समाप्त हो गए, तब ब्रिटिश सरकार ने इस परिस्थिति को गंभीरता से लिया व रिजर्व बैंक की स्थापना का विचार किया और ब्रिटिश संसद ने भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 पारित किया, जिसके अनुसार 1 अप्रैल 1935 को भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई का गठन हुआ। ये बैंक पूर्णतया सरकारी संस्था नहीं थी, बल्कि संयुक्त स्वामित्व वाली संस्था थी, अर्थात कुछ स्वामित्व सरकार के पास तथा अधिकांश निजी कारोबारियों के पास था। सरकार के पास लगभग 4.4 परसेंट था तथा 95 परसेंट निजी कारोबारियों के पास था। अपने स्वामित्व के आधार पर सरकार गवर्नर की नियुक्ति करती थी, जबकि निदेशकों का चयन निजी शेयरधारक करते थे। सर ओसबोर्न स्मिथ भारतीय रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर थे। भारतीय सरकार ने भारतीय रिजर्व बैंक को अधिक शक्तिशाली बनाने के लिए 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को उसका राष्ट्रीयकरण कर दिया और सभी निजी शेयरधारकों के सभी शेयर भारतीय सरकार ने प्राप्त कर लिए। ये प्रक्रिया RBI transfer of ownership act 1948 हुआ। अतः रिजर्व बैंक का गवर्नर अब भारतीय संसद के प्रति उत्तरदायी हो गया और भारतीय सरकार को डिविडेंड प्रदान करने लगा। सन 1949 में बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट बना, जिसने आरबीआई की शक्तियां विस्तारित कर दी। भारतीय रिजर्व बैंक के पहले पहले भारतीय गवर्नर सी डी देशमुख थे। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।